हाँ जी बच्चे, तो हमने अब तक किया था सेक्शन पंद्रह CGST एक्ट का, जिसमें हमने अब तक बात की थी ट्रांजैक्शन वैल्यू की। ट्रांजैक्शन वैल्यू को हमने कहा था कि हमने Value of Supply उसी को मानना है, या तो सप्लाई के बदले में जो कंसिडरेशन दिया जा रहा है वो सोल कंसिडरेशन था, सिर्फ प्राइस ही दिया जा रहा था, हम कोई भी दूसरी चीज़ नहीं दे रहे थे साथ में। साथ में हमने ट्रांजैक्शन वैल्यू में कुछ एलिमेंट्स को ऐड करना था, वो फाइंड आउट किया था। अब हमने ये जितने भी मेथड्स किए थे सेक्शन पंद्रह के सबसेक्शन वन, टू और थ्री में, जिसमें हमने अलग-अलग डिस्कशंस किए थे। अब हम बात करेंगे जब हम Value of Supply निकालना चाहते हैं लेकिन हमारे पास ट्रांजैक्शन वैल्यू अवेलेबल नहीं है। ट्रांजैक्शन वैल्यू अवेलेबल ना होने का मतलब कि या तो हमें ये नहीं पता कि एक पर्सन ने दूसरे को गुड्स दिए हैं तो वो कितने वैल्यू पे दिए हैं, हम ट्रांजैक्शन वैल्यू नहीं निकाल सकते। हम ये नहीं कह सकते कि रिसिपिएंट ने कितना अमाउंट दे दिया या कितना अमाउंट उसके द्वारा पेबल है, ये नहीं पता। दूसरा, अगर कोई सप्लाई रिलेटेड पर्सन्स के बीच में हुई है तो अगर वो सप्लायर जीएसटी के अंदर रजिस्टर्ड है तो उसे तो टैक्स देना पड़ेगा, उसे उस Value of Supply को फाइंड आउट करना पड़ेगा ताकि उस सप्लाई के ऊपर टैक्स का लेवी हम बहुत ईजिली कर सकें और टैक्सेबल, अ, अमाउंट को हम कैलकुलेट कर सकें। अब हम अलग तरीके से Value of Supply को फाइंड आउट करेंगे। सेक्शन पंद्रह को फर्दर एक्सटेंड किया गया है सबसेक्शन फोर और सबसेक्शन फाइव में, जिसमें वैल्यूएशन रूल्स की बात की गई है। वो वैल्यूएशन रूल्स जो कि सेक्शन पंद्रह के सबसेक्शन वन, पंद्रह सबसेक्शन टू और तीसरा सेक्शन पंद्रह के सबसेक्शन थ्री में जिन चीज़ों को डिफाइन नहीं किया गया उन सप्लाईज़ की वैल्यू निकालने के लिए, या फिर कोई नोटिफाइड सप्लाईज़, नोटिफाइड सप्लाईज़ वो जिनके लिए अभी तक गवर्नमेंट ने जीएसटी रेंज में टैक्सेबल रेट्स नहीं बनाई, अगर ऐसी कोई सप्लाई आती है तो जिस दिन से गवर्नमेंट नोटिस देगी उसी दिन से उनके ऊपर टैक्स लगना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपकी नॉर्मल सप्लाई के साथ आप कोई नोटिफाइड सप्लाई भी कर रहे हो तो ऐसी सप्लाई को वैल्यूएट करने के लिए हम वैल्यूएशन के रूल्स जो कि CGST एक्ट में दिए गए हैं हम उन्हें फॉलो करेंगे। इनका दूसरा नाम हम कह सकते हैं Value of Supply of goods और services not on the basis of transaction value. बच्चे ये नोट्स में देखिए, मैंने सबसे पहले जो ऊपर पेंसिल से लिखा है वो मैंने यही लिखा है। जो फर्स्ट मैंने आपको नोट सेंड किए थे पीडीएफ हैंड रिटन, उसमें मैंने लिखा था पेंसिल से ही on the basis of transaction value. यहाँ पे इसका अपोजिट है not on the basis of transaction value. यहाँ पे हम बात करेंगे वैल्यूएशन रूल्स की। तो सबसे पहला रूल, यहाँ पे हमारे पास रूल आएँगे ट्वेंटी सेवन से थर्टी फाइव। अगर आप किसी भी बुक में देखोगे तो आपको बहुत ज़्यादा इलेबोरेट करके मिलेगा, समझने में कंफ्यूजिंग है। अब आपको जो चीज़ समझनी है ठीक है बच्चे, तो रूल्स में हम वन बाय वन इनको स्टडी करेंगे। अब ये जो रूल्स हमने फॉलो करने हैं, आप जैसे कहते हो, आपने अब तक पढ़ा है आइदर this और दैट, आपने पढ़ा कि या तो ये होगा या वो होगा, सेम केस यहाँ पे इन रूल्स में भी फॉलो होगा। तो सबसे पहला रूल जो हमारे पास फॉलो होता है, रूल नंबर सत्ताईस, CGST एक्ट में एक सेक्शन पंद्रह दिया हुआ था जिसमें हमने वैल्यू ऑफ सप्लाई निकालना था। वैल्यू ऑफ सप्लाई के लिए अलग से इसी सेक्शन में कुछ रूल्स दिए गए हैं। उन रूल्स में से पहला रूल हमारे पास आएगा रूल नंबर ट्वेंटी सेवन, जो कहता है कि value of supply of goods और सर्विसेज हमने निकालनी है। तो बच्चे हम बार बार गुड्स और सर्विसेज टर्म को रिपीट नहीं करेंगे, हम सिर्फ बोलेंगे वैल्यू ऑफ सप्लाई। तो हमने जो वैल्यू ऑफ सप्लाई निकालनी है, जहाँ पे उस सप्लाई के बदले में दिए जाने वाला कंसिडरेशन सिर्फ मनी ही नहीं है, नॉट ओनली इन मनी, यानी पूरी तरह से वो मनी नहीं है, मनी के साथ आप कुछ और भी दे रहे हो। तो इस केस में हम किस तरह से वैल्यू निकालेंगे? First case open market value, ठीक है, यानी कि वन बाय वन, मैंने बीच में और नहीं लगाया, लास्ट में हम पढ़ेंगे कि एक एक करके हमें ये step as it is he follow करने हैं। सबसे फर्स्ट, जब मेरे पास सप्लाई तो है लेकिन उसके बदले में जो कंसिडरेशन दिया गया है वो सिर्फ मनी ही नहीं है, बल्कि मनी के साथ कुछ और भी दिया गया है। अगर जो और कुछ साथ में दिया गया तो उस साथ में दी गई चीज़ की वैल्यू क्या है, that is open market value of that supply. Number two, मैंने ओ एम वी शॉर्ट में लिखा है, अगर ओपन मार्केट वैल्यू आपके पास नहीं दी हुई, आपको नहीं पता, तो जो consideration plus equivalent value of that money, जो मनी का जो कंसिडरेशन बदले में दिया गया है और उसके साथ जो नॉन मनी में दिया गया है, ये भी हम Examples के थ्रू करेंगे। थर्ड हमारे पास आता है if A and B are not applicable, या तो मेरे पास ओपन मार्केट वैल्यू का भी नहीं मुझे पता, मुझे ये भी नहीं पता कि मनी के साथ जो नॉन मनी कंसिडरेशन दिया जा रहा है उसकी वैल्यू कितनी है, तो हम सी पार्ट पे आएंगे, तब हम कहेंगे कि इसी तरह की दूसरी गुड्स, इसी तरह की दूसरी गुड्स या सर्विसेज की क्वालिटी वाइज वो कैसी हैं, उनका क्या प्राइस है। जैसे आप लोग अमेज़ोन पे कोई चीज़ देखते हो, आपको सिर्फ वो चीज़ वहाँ पे दिख रही है, उसका प्राइस नहीं पता, या फिर आप किसी शोरूम पे जाके कोई चीज़ पसंद करके आते हो, कोई ड्रेस पसंद की, घर आके आपने सर्च करना स्टार्ट किया, आपने जब शोरूम पे देखा तो डमी के ऊपर उसका प्राइस टैग नहीं लगा हुआ था, घर आके आपने ऑनलाइन चेक किया, सेम वैसे ही ड्रेस को जब आपने चेक किया तो आप उसको कहेंगे like kind and quality. Girls ये वाला पॉइंट क्लियर है, लाइक काइंड एंड क्वालिटी वाला?
Yes, ma'am.
ठीक है, जो आप सप्लाई कर रहे हो वैसी सप्लाई की अगर आपको ओपन मार्केट वैल्यू नहीं पता, हम सप्लायर के कॉन्टेक्स्ट पे बात करते हैं यहाँ पे, अगर हमें ओपन मार्केट वैल्यू नहीं पता तो वैसी ही गुड्स हमें बाज़ार में जिस प्राइस पे मिल सकती हैं या मार्केट में वैसी दूसरा कोई और सप्लायर बेच रहा है तो हम उस प्राइस को पिक कर लेंगे। फर्स्ट या तो A option open market value, दूसरा ऑप्शन ओपन मार्केट वैल्यू नहीं है तो money consideration plus non money consideration, तीसरा ये दोनों अप्लाई नहीं होते तो हम ऐसी ही दूसरी वस्तु की जो सेम क्वालिटी की है, सेम काम करती है, उसका क्या प्राइस है उसको ले लेंगे। चौथा, अगर ये तीनों ही अप्लाई नहीं होते तो, अगर इन तीनों में से कोई भी अप्लाई नहीं होता तो कॉस्ट प्लस मेथड को हम यूज़ करेंगे या फिर रेजिडुअल मेथड को यूज़ करेंगे। अब बच्चे हमने ये जो ए बी सी डी किया, ये चारों आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई नहीं है, इन चारों में से कोई एक आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई बनेगा, आइदर ए और बी और सी और डी, यानी कि इन सब में से कोई एक ही आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई बने। ओके, लेट्स कंटिन्यू। तो मैंने कहा या तो ए आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई बनेगा, यानी कि जो वैल्यू ऑफ गुड्स और सर्विसेज जहाँ पे आपका कंसिडरेशन सिर्फ मनी ही नहीं है, या तो ओपन मार्केट वैल्यू को हम कह देंगे कि यही वैल्यू ऑफ सप्लाई है। अगर नहीं पता तो दूसरे पॉइंट में बी पॉइंट में जो आएगा उसी को वैल्यू ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। अगर ये भी नहीं अप्लाई होता तो जो सी पॉइंट में हमने लिखा है हम इसको वैल्यू ऑफ सप्लाई मान लेंगे। अगर ये तीनों एप्लीकेबल नहीं होते तो हम फोर्थ मेथड का यूज़ करेंगे। और फोर्थ मेथड हमें कहता है कि हम दो चीज़ों में से किसी एक को भी यूज़ कर सकते हैं। पहला कॉस्ट प्लस, जिसका नाम ही हमें क्लियर है कि जितनी भी आपकी लागत आई है, बच्चे यहाँ पे मैंने बड़े शॉर्ट में लिखा है hundred ten percent of cost of supply, या पे आप कह सकते हो cost of supply oblique cost of manufacturing goods, manufacturing oblique cost of production. आप ये सब एक ही चीज़ लेके चलोगे क्योंकि हमने कहा था जीएसटी में हम sale, purchase, manufacture in terms का यूज़ नहीं करेंगे, हम सिर्फ सप्लाई टर्म का यूज़ करेंगे। तो कॉस्ट मैंने ले ली, कॉस्ट आपको पता है हंड्रेड परसेंट मान ली, उसमें प्लस दस परसेंट आप एक मार्कअप, एक एडिशनल जोड़ के चलेंगे क्योंकि आपको मार्केट वैल्यू नहीं पता। और टेन परसेंट मैंने इसलिए ऐड किया है क्योंकि मेरे पास सिर्फ मनी की टर्म्स में कंसिडरेशन नहीं आया, मनी के सिवा कुछ और भी आया है, वैल्यू नहीं पता, इसलिए दस परसेंट ऐड कर दिया। बच्चे कॉस्ट प्लस मेथड समझ में आ गया, हंड्रेड टेन क्यों लिया?
Girls, is it clear to you?
Ma'am एक बार और बताओ।
अभी बताती हूँ। इसका दूसरा मेथड एक बार देखिए, फिर पूरा रिपीट करती हूँ। हमने कहा रेजिडुअल मेथड, रेजिडुअल आपको पता है बचा खुचा, तो बचा खुचा यानी कि ए भी नहीं अप्लाई होता, बी भी अप्लाई नहीं होता, सी भी नहीं होता, डी में दो मेथड्स हैं, पहला कॉस्ट प्लस भी अप्लाई नहीं होता, तो रेजिडुअल यानी कि कुछ अन्य ऐसे साधनों का आपको प्रयोग करना है, कुछ ऐसे नियमों का उपयोग करके आपको वैल्यू ऑफ सप्लाई निकालना है जो कि कमर्शियल प्रिंसिपल्स हों, यानी कि जो ट्रेडिंग के आपके प्रिंसिपल्स होते हैं उनको फॉलो करते हुए आप किसी भी प्रिंसिपल का यूज़ करते हुए, किसी भी मेथड का यूज़ करते हुए हम वैल्यू ऑफ सप्लाई को निकाल लेंगे। बेस्ट इसमें यूज़ होता है बेस्ट जजमेंट मेथड। आपके पास बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, आप उनमें से अलग-अलग के प्राइसेस आपको पता है, तो आप लमसम कुछ भी रख देते हो कि ये इसका प्राइस हो सकता है, क्योंकि हमने ऐसी ही क्वालिटी वाले अदर प्रोडक्ट्स को भी हमने स्टडी किया है। बच्चे एक बार हम इसको क्विक रिकैप लेते हैं। रूल नंबर 27, बच्चे ये जो 27 रूल है, अगर ये चारों पॉइंट्स आपने अभी यहाँ पे समझ लिए तो आगे सारे रूल्स इसी के ऊपर बेस्ड हैं। ये चार स्टेप्स हैं, वन बाय वन ही हम इनको फॉलो करते हैं, इनका सीक्वेंस चेंज नहीं करना। सीक्वेंस चेंज नहीं करना तो सबसे पहले मनी के सिवा कुछ और भी हमें सप्लाई के बदले में मिला है तो वैल्यू ऑफ सप्लाई कैसे निकालनी है। Then value of supply shall be, क्या होगी value of supply, either A और बी और सी और डी, इन चारों में से कोई भी। पहला ओपन मार्केट वैल्यू, दूसरा money plus money, non money consideration, तीसरा अगर ये भी नहीं पता, दोनों एप्लीकेबल नहीं है, तो ऐसी ही गुड्स जैसे आप सेम ड्रेस को अगर अमेजोन पे भी देख रहे हो, आप फ्लिपकार्ट पे भी देख रहे हो और आप मिंत्रा पे भी देख रहे हो, तो आप यही देख रहे हो ना कि ये एक ही ड्रेस अलग-अलग सप्लायर हमें किस किस रेंज में दे रहे हैं। फोर्थ पॉइंट, अगर ये तीनों एप्लीकेबल नहीं हैं तो हम अलग दो मेथड्स का यूज़ करेंगे वैल्यू ऑफ सप्लाई निकालने के लिए। पहला है कॉस्ट प्लस कॉस्ट, यानी कि उस सप्लाई को देने के लिए या बनाने के लिए आपकी जितनी लागत आई है that is cost, और आपको कोई और फैक्टर की नॉलेज नहीं है इसीलिए आपने 10% एडिशनल ऐड कर दिया, इसलिए हमने कहा 110% of that supply would be the value of supply. Second, अगर इसमें से भी कुछ नहीं पता चलता, यानी A B C D, D का फर्स्ट पार्ट कॉस्ट प्लस, अगर इससे भी आपको वैल्यू ऑफ सप्लाई नहीं मिल रही तो आप किसी भी अदर सिद्धांतों का प्रयोग करते हुए अपनी वैल्यू ऑफ सप्लाई को कैलकुलेट कर लोगे। अब क्लियर है बच्चे?
Girls is it clear?
Ma'am B वाला बताना एक बार।
कौन से वाला बेटा?
Ma'am B.
B. अगर आपको ओपन मार्केट वैल्यू, मैंने शॉर्ट में लिखा है ओ एम वी क्योंकि बहुत बड़ा हो रहा था बार बार लिखने में, ओपन मार्केट वैल्यू मुझे नहीं पता, तो एक तो जो हमें प्राइस मिला है, जो मनी मिली है, प्लस कुछ और अगर रिसिपिएंट सप्लायर को उस सप्लाई के बदले में दे रहा है तो उसकी वैल्यू क्या है, मॉनेटरी टर्म्स में उसकी वैल्यू क्या है। इसके Examples देखिए बच्चे, आपको क्लियर हो जाएगा। अब सबसे पहले हम बात करेंगे कि ओपन मार्केट वैल्यू क्या है, यानी कि वो पैसे जो कोई पर्सन उन गुड्स को या उन सर्विसेज को लेने के लिए मार्केट में देता है बिना टैक्सेस के। कौन से टैक्स जो हमने जीएसटी में CGST एसजीएसटी अभी नहीं लगाया है उसके सिवा, जैसे आप कुछ लेने जाते हो, वो आपको कहता है, आप कहते हो भैया ये चीज़ दिखाना कितने की है, वो कहता है इतने की है, बाकी मैं आपको टैक्स लगा के बताता हूँ इतने की पड़ेगी। तो वो बाद में बता, बताएगा ना कि टैक्स लगा के इतने की और बिना टैक्स के इतने की। तो बिना टैक्स के किसी चीज़ की वैल्यू आपके पास जो भी होती है उसको हम ओपन मार्केट वैल्यू कहते हैं। सेकेंड लाइन में मैंने लिखा है the value payable by a person to obtain such supply at, at the time when supply is being made. यहाँ पे आपको जो ध्यान रखना है ओपन मार्केट वैल्यू के लिए, मैंने शॉर्ट में लिख दिया condition one plus condition two. बच्चे ये कंडीशंस वो हैं जो हमने वेरी स्टार्टिंग, अ, में की थी। फर्स्ट कंडीशन कि प्राइस कंसिडरेशन होना चाहिए और दूसरा सप्लायर और रिसिपिएंट रिलेटेड नहीं होने चाहिए। अगर वो रिलेटेड हैं तो हम वैल्यू ऑफ सप्लाई तो निकाल ही नहीं सकते, जीएसटी रेंज में नहीं आएगा। अगर वो अनरिलेटेड हैं, अलग पर्सनस हैं, अलग पर्सन के लिए हमने पढ़ा था जो व्यक्ति एक ही पैन के अंदर दो तीन चार बार जितनी बार भी रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो हर बार उस व्यक्ति को अलग रजिस्ट्रेशन के लिए अलग व्यक्ति माना जाएगा। Examples देखिए, आप एक नया फ़ोन लेने जाते हो, बदले में कहते हो, जैसे आपने ऑफर्स देखी होती है कि पुराने फ़ोन को दे दो बदले में नया ले जाओ, तो इससे क्या होता है कि आपकी गुड्स की प्राइस कम हो जाती है, यानी कि अब जो आपको पे करना है वो कम हो जाता है। एक नए फ़ोन का प्राइस है twenty thousand with exchange of old phone, तो क्या आपको पता था पुराना फ़ोन कितने का लिया उसने? नहीं पता था। नए फ़ोन की प्राइस बिना एक्सचेंज के ट्वेंटी फोर थाउजेंड है, तो आप यहाँ पे ये कह सकते हो ना कि इसका मतलब उस भैया ने मेरा पुराना फ़ोन चार हज़ार में रखा है और तभी मुझे बीस हज़ार का दे दिया, क्योंकि ऐसा ही फ़ोन दूसरा सप्लायर चौबीस हज़ार का दे रहा है। तो इसका मतलब उस नए फ़ोन की वैल्यू ऑफ सप्लाई या उसकी ओपन मार्केट वैल्यू क्या है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। बच्चे फर्स्ट Examples क्लियर है।
Yes ma'am.
Second देखिए, एक एक लैपटॉप सप्लाई किया जा रहा है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, जिसके साथ रिसिपिएंट मैन्युफैक्चरर को एक प्रिंटर भी दे रहा है।
Yes ma'am.
वो कह रहा है कि तुम मुझे लैपटॉप दो, मैं तुम्हें प्रिंटर दूंगा। बार्टर सिस्टम हो रहा है, गुड्स के बदले गुड्स। वो लैपटॉप ले रहा है, बदले में कह रहा है प्रिंटर रख लो। अब लैपटॉप वो कह रहा है भाई चालीस हज़ार रुपये का और साथ में तू मुझे प्रिंटर भी देगा। ओके, तो हमने कहा कि उस प्रिंटर की वैल्यू यहाँ पे फर्स्ट लाइन में मैंने नहीं लिखी प्रिंटर की वैल्यू, लेकिन जब प्रिंटर रिसिपिएंट सप्लायर को दे रहा था तो उसकी वैल्यू उसके पास उसकी बुक्स में चार हज़ार रुपये थी। अब हमें ये तो नहीं पता कि लैपटॉप की वैल्यू क्या है, क्योंकि लैपटॉप तो प्रिंटर के साथ दिया जा रहा है और हमें सिर्फ प्रिंटर की वैल्यू पता है, लैपटॉप की वैल्यू नहीं पता। तो यानी कि हमें ओपन मार्केट वैल्यू नहीं पता कि ऐसा लैपटॉप मार्केट में कितने का मिल रहा है। तो हम अब वैल्यू ऑफ सप्लाई यानी कि वैल्यू ऑफ लैपटॉप क्या कहेंगे, चालीस हज़ार तो वो दे रहा है प्लस साथ में प्रिंटर भी दे रहा है, इसलिए total forty four thousand rupees. बच्चे यहाँ पे आपका ये सेकंड पॉइंट आ गया, जब आपके पास ओपन मार्केट वैल्यू नहीं होती तो आप मनी तो दे ही रहे हो, मनी कितनी दे रहे हो फोर्टी थाउजेंड प्लस जो अदर चीज़ साथ में दे रहे हो, प्रिंटर दे रहे हो, उस प्रिंटर की वैल्यू है चार हज़ार, इसलिए हमने वैल्यू ऑफ सप्लाई में इन दोनों को प्लस कर दिया, जैसे कि मैंने बी पॉइंट में भी मेंशन किया है। टोटल फोर्टी फोर थाउजेंड। बच्चे रूल ट्वेंटी सेवन क्लियर है?
Yes ma'am.
एक क्विक रिकैप फटाफट से लेते हैं। चार ऑप्शन आएंगी ए बी सी डी, जैसे ये मैंने लिखी हुई है इसी सीक्वेंस में इनको फॉलो करना है। पहला बच्चे चलिए मेरे साथ रिपीट कीजिए, पहला ओपन मार्केट वैल्यू, दूसरा बोलो,
Ma'am जब ओपन मार्केट वैल्यू अवेलेबल ना हो।
ठीक है, पहले option open market value available है, दूसरा ओपन मार्केट वैल्यू अवेलेबल नहीं है तो money consideration plus non money consideration, उसकी मॉनेटरी वैल्यू कितनी है। तीसरा ए और बी दोनों अप्लाई नहीं होते तो ऐसी ही गुड्स या सर्विसेज हमें मार्केट में सेम, सेम तरह की हमें किस प्राइस पे मिल रही हैं,
Like kind quantity.
yes, like kind and quality. Fourth, अगर ये सारे अप्लाई नहीं होते तो ऐसी गुड्स को बनाने के लिए जो भी लागत आई है उसका एक सौ दस परसेंट, अगर वो भी नहीं पता चलता तो हम अपने एक्सपर्ट्स को बिठा के उनकी जजमेंट ले लेंगे कि आप इनकी वैल्यू ऑफ सप्लाई कितनी निकालते हो। अब आ जाइए रूल नंबर ट्वेंटी एट पे। रूल ट्वेंटी एट कहता है कि अब हमने वैल्यू निकालनी है सप्लाई की बिटवीन, अब देखो दोनों लिखे हैं यहाँ पे, डिस्टिंक्ट भी और रिलेटेड भी, यानी कि जब भी कोई वैल्यू ऑफ सप्लाई की जा रही है या तो वो रिलेटेड होंगे या अनरिलेटेड होंगे, लेकिन वो सप्लाई कौन कर रहा है, other than through an agent. ये रूल अट्ठाईस स्पेसिफिकली बनाया गया है, अगर कोई सप्लाई एजेंट के सिवा कोई और करता है तो।
अभी तक हमने पढ़ा कि एजेंट सप्लाई करेगा तो हम वैल्यू ऑफ सप्लाई निकाल सकते हैं क्योंकि वो अपने प्रिंसिपल के बिहाफ पे करेगा, अपने ऑनर के बिहाफ पे करेगा। लेकिन अगर कोई गुड्स मान लो रिलेटेड पर्सनस के बीच में है तो यहाँ पे आपको अगर कोई भी कंफ्यूजन हो रहा है तो आप डिस्टिंक्ट हटा सकते हो, आप रिलेटेड वर्ड भी याद रख सकते हो। तो इनके बीच में जब भी कोई सप्लाई हो रही है तो उसकी वैल्यू कैसे निकालनी है, सेम वही पहला ऑप्शन ओपन मार्केट वैल्यू, ये नहीं पता तो, तो इसी तरह की दूसरी गुड्स की वैल्यू कितनी है जो सेम काइंड और क्वालिटी की है। कंडीशन इसलिए ये वाली लगाई है क्योंकि ये एजेंट के सिवा कोई दूसरा रिलेटेड पर्सन कर रहा है, तो आप यहाँ पे मनी और मनी का इक्विवेलेंट या फिर 110% ये वाला रूल अभी फॉलो नहीं करोगे। सबसे पहले आपको ओपन मार्केट वैल्यू निकालना है। दूसरा, ओपन मार्केट वैल्यू नहीं पता तो वैल्यू ऑफ सप्लाई ऐसी गुड्स की जो मार्केट में वैल्यू है वही वैल्यू को हम अपनी भी वैल्यू ऑफ सप्लाई मान लेंगे। अगर ए भी नहीं पता, बी से भी वैल्यू ऑफ सप्लाई नहीं निकलती, तब हम करेंगे या तो 110%, अगर तब भी नहीं निकलती तो हम करेंगे बेस्ट जजमेंट। ये था हमारा value of supply if supply is, uh, done between related और unrelated person other than through an agent. बच्चे इसमें एक टर्म आएगी, अगर रिसिपिएंट फुल आईटीसी ले सकता है तो अगर, अ, ये कंडीशन कब आएगी बच्चे, हमने पढ़ा हुआ है रिवर्स चार्ज वाले में, अगर सप्लायर रजिस्टर्ड नहीं है, रिसिपिएंट रजिस्टर्ड है तो रिसिपिएंट टैक्स देगा और आईटीसी भी रिसिपिएंट ही लेगा। अगर सप्लाई को रिसीव करने वाला पर्सन रजिस्टर्ड है तभी वो इनपुट टैक्स क्रेडिट लेगा। तो बिल जितने अमाउंट का भी बनाया गया है उस अमाउंट को ही हम ओपन मार्केट वैल्यू ले लेंगे और सिर्फ वो ओपन मार्केट वैल्यू ही मेरी वैल्यू ऑफ सप्लाई बन जाएगी। Examples देखिए, कोई सीमेंट कंपनी है, वो सीमेंट ट्रांसफ़र कर रही है अपनी ब्रांच को, तो अपनी ब्रांच को ही दे रही है, ठीक है। अगर ये ब्रांच आगे कस्टमर्स को बेच रही है तो अलग रूल्स फॉलो होंगे। लेकिन इस Examples में मैंने लिखा कि cement would be used for making of its own immovable property, तो यानी कि जब ब्रांच को हमने वो सीमेंट भेजी तो ब्रांच अपनी प्रॉपर्टी बना रही है, उसे अपने पर्सनल यूज़ के लिए यूज़ कर रही है, उसे कस्टमर्स को नहीं बेच रही। तो अब ऐसी सीमेंट की वैल्यू जो ट्रांसफ़र की गई है, हमने ऊपर नहीं लिखा कि कितने में ट्रांसफ़र की, हम वैल्यू इसलिए नहीं निकाल सकते क्योंकि हम आगे जो ब्रांच आगे कस्टमर्स को दे ही नहीं रही है, इसीलिए मार्केट में ऐसे सीमेंट की जो भी वैल्यू है वही आपकी वही आपकी वैल्यू ऑफ सप्लाई मानी जाएगी। तीसरे रूल पे आइए, value of supply through an agent. अभी हमने जो 28 किया वो अदर देन एजेंट था, इसलिए हमने या तो ओपन मार्केट वैल्यू ली या फिर हमने कहा सेम काइंड क्वालिटी की। अगर इससे भी नहीं पता चलता तो हमने कहा था कि हम कह देंगे या तो 110% ले लीजिए या फिर बेस्ट मेथड उठा लीजिए। अब नेक्स्ट आता है कि अगर कोई सप्लाई एजेंट कर रहा है तो सेम फर्स्ट केस वही है, ओपन मार्केट वैल्यू। दूसरा केस, अब यहाँ पे काइंड और क्वालिटी आप लेते ही लेते हो, ठीक है। यहाँ पे आपका रूल थोड़ा सा चेंज हो जाएगा क्योंकि आप एजेंट के थ्रू कर रहे हो। आप जब ये वाले गुड्स किसी अनरिलेटेड कस्टमर को यानी किसी थर्ड पर्सन को ही और दे रहे हो, जैसे, जैसे प्रिंसिपल और एजेंट के सिवा प्रिंसिपल सिर्फ एजेंट को ना दे के बल्कि किसी और कस्टमर को डायरेक्टली बेच रहा है। I repeat, principal agent को गुड्स दे रहा है, एजेंट आगे बेच रहा है, तो उस बेसिस पे हम वैल्यू ऑफ सप्लाई निकाल सकते हैं। दूसरा, अगर प्रिंसिपल एजेंट को वो गुड्स ना दे के बल्कि किसी कस्टमर को डायरेक्टली बेच रहा है, तो ऐसे इसके देखो अंडरलाइन वाले के आगे वाला लाइन पढ़िए, by the recipient to his unrelated customer. या तो वो रिसिपिएंट आगे किसी और को बेच देगा या फिर सप्लायर डायरेक्ट भी किसी और कस्टमर को बेच सकता है, तो उस केस में 90% ऑफ द प्राइस चार्ज्ड। इसका Examples करेंगे, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ए और बी में से सप्लायर कोई भी ऑप्शन ऑप्ट कर सकता है, या तो वो ओपन मार्केट वैल्यू ले लेगा या फिर वो 90% वाला फंडा यूज़ करेगा। तो सप्लायर के पास ऑप्शन है कि वो किसी भी वैल्यू को लेके वैल्यू ऑफ सप्लाई मान सकता है, आइदर ए और बी। अब अगर ए और बी एप्लीकेबल नहीं होते, अगर जब आपके पास ओपन मार्केट वैल्यू वाला केस अप्लाई नहीं होगा तब आपने लाइक काइंड क्वालिटी लेना है। अगर वो भी अप्लाई नहीं होता तब आप 110% या फिर रेजिडुअल लोगे। Examples देखिए, कोई प्रिंसिपल है, वो सप्लाई कर रहा है आलमंड्स, बादाम दे रहा है अपने एजेंट को, ठीक है, वैल्यू दी है नहीं दी, सिर्फ सप्लाई कर रहा है। एजेंट इसी तरह की और सप्लायर की आलमंड्स को जो सेम क्वालिटी की हैं, सेम वैसे ही बादाम है, उनको वो पाँच हज़ार रुपये पर क्विंटल के हिसाब से एजेंट आगे सप्लाई कर रहा है। I repeat, एक प्रिंसिपल ने अपने एजेंट को दिया कि आप मेरे ये वाले गुड्स मार्केट में बेचो, लेकिन उसने ये नहीं कहा कि कितने में बेचो।
अगर एजेंट किसी और सप्लायर के ऑलमंड्स को जो कि उसी तरह के हैं वो पाँच हज़ार पर क्विंटल के हिसाब से बेच रहा है उसी दिन जिस दिन उस प्रिंसिपल ने उसको दिए। अब अगर कोई दूसरा सप्लायर उसी एजेंट को वैसे ही ऑलमंड्स दे रहा है फोर फाइव फाइव ज़ीरो में, यानी कि अभी हमने कहा कि जो पहला प्रिंसिपल है उसने एजेंट को दिया तो वैल्यू नहीं पता, एजेंट किसी और सप्लायर का बेच रहा है वो पाँच हज़ार रुपये का बेच रहा है। दूसरा कोई और सप्लायर, अब हम इस वाले एजेंट और सप्लायर की बात नहीं कर रहे, कोई और सप्लायर अगर ऐसे ही गुड्स को मार्केट में बेच रहा है तो वो फोर फाइव फाइव ज़ीरो में बेच रहा है। अब हमने निकालनी है value of supply. Value of supply कैसे निकालेंगे? देखो पहले जो प्रिंसिपल कर रहा है हमें नहीं पता वैल्यू क्या है, तो या तो हम ओपन मार्केट वैल्यू ले लेंगे जो कि दूसरा सप्लायर बेच रहा है वो कितनी है फोर फाइव फाइव ज़ीरो, या फिर सप्लायर चाहे तो नाइन्टी परसेंट वाला केस यूज़ कर सकता है। नाइन्टी परसेंट किसका? जिस दिन एजेंट के पास ऐसी गुड्स आई और वो आगे बेचेगा तो पाँच हज़ार का नाइन्टी परसेंट पैंतालीस सौ रुपये पर क्विंटल। अब सप्लायर की मर्जी है कि उसने जो गुड्स एजेंट को दी है उसकी वैल्यू वो कितने डिटरमाइन करे, वो फोर्टी फाइव हंड्रेड भी कर सकता है या फिर वो चाहे तो फोर फाइव फाइव ज़ीरो भी कर सकता है। ये सप्लायर के ऑप्शन पे डिपेंड करता है। गर्ल्स क्लियर?
मैम पाँच हजार नहीं कर सकता।
नहीं बचे,
मैम पाँच हजार की भी तो बिक रही है ना बाहर।
वो एजेंट को दे रहा है ना। एजेंट अगर पाँच हज़ार की बेचने लग जाए तो कोई क्यों लेगा, क्योंकि दूसरा सप्लायर तो इसको फोर फाइव फाइव ज़ीरो में बेच रहा है, तो आपसे कोई लेगा ही नहीं।
Okay ma'am.
ठीक है, आगे इसका दूसरा Examples देखो। ए अपने एजेंट्स बी को गुड सप्लाई कर रहा है, तो ठीक है, इसका मतलब ए प्रिंसिपल बी एजेंट। अब बी जैसी ए से रिसीव कर रहा है ऐसी ही गुड्स मार्केट में पाँच हज़ार रुपये पर यूनिट के हिसाब से बेच रहा है, लेकिन ए ने बी को जो दी क्या उसका प्राइस पता है? अभी नहीं पता। तो बी ने जब इसी तरह की अदर गुड्स मार्केट में बेची हैं तो वो पाँच हज़ार रुपये पर यूनिट बेच रहा है। सेकेंड लाइन में देखिए, ए ने अपने एजेंट बी के अलावा किसी और अनरिलेटेड कस्टमर को जिसको वो नहीं जानता, वो उसका एजेंट नहीं है, किसी कस्टमर को डायरेक्टली बेच रहा है फोर्टी सेवन हंड्रेड में। ठीक है, इसको प्लीज़ यहाँ पे ध्यान से देखो कि ए अगर एजेंट को दे रहा है तो नहीं पता कितने की दे रहा है, तो हम ओपन मार्केट वैल्यू देखेंगे। ओपन मार्केट वैल्यू तो यहाँ पे पाँच हज़ार आ रही है, क्योंकि एजेंट किसी और की ऐसी गुड्स को पाँच हज़ार रुपये में बेच रहा है। दूसरा, अगर ऐसा प्रिंसिपल अपने कस्टमर को डायरेक्टली बेच रहा है तो वो फोर्टी सेवन हंड्रेड में बेच रहा है। तो अब ए क्या करेगा, ए ने बी को जो गुड्स सप्लाई की हैं बेचने के लिए, या तो वो फोर्टी सेवन हंड्रेड के हिसाब से करेगा क्योंकि फोर्टी सेवन हंड्रेड वो मार्केट में ऑलरेडी बेच रहा है, या फिर वो पाँच हज़ार का जो कि सप्लायर ओपन मार्केट वैल्यू लेके चल रहा है उसका नाइन्टी परसेंट मान के चलो। यानी कि ऐसी ही गुड्स एजेंट अगर मार्केट में बेच रहा है तो वो पाँच हज़ार रुपये की बेच रहा है एजेंट, उसका सेम लाइक क्वांटिटी की है, इसलिए पाँच हज़ार का ninety percent, same like quantity आएगा तो नाइन्टी परसेंट लेना है, पाँच हज़ार का नाइन्टी परसेंट पैंतालीस सौ। या तो प्रिंसिपल अपनी बुक्स में value of supply forty five hundred per unit लिखेगा, या फिर प्रिंसिपल ऐसी ही गुड्स अगर किसी दूसरे कस्टमर को डायरेक्टली बेचता तो वो सैंतालीस सौ में बेचता। तो इसका मतलब ओपन मार्केट वैल्यू जिस पे कोई कस्टमर लेने के लिए एग्री करता है वो फोर्टी सेवन हंड्रेड है। अब क्लियर है
Yes ma'am.
गर्ल्स? ये आपके रूल्स थे। ये तीन रूल्स हमने अभी डिस्कस किए हैं, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस। ये हमने बेसिक्स किया इनका। तो बाकी इनकी जो डिटेल है, जो आपके पास प्रॉपर नोट्स हैं, आपकी बुक है, उनमें बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको दिया हुआ है। यहाँ से आपको ये चार पॉइंट स्टडी करने हैं। First would be open market value, second अगर ओपन मार्केट वैल्यू नहीं पता तो money consideration plus non money consideration, तीसरा अगर ये ए और बी अप्लाई नहीं होते तो सेम गुड्स जो मार्केट में मिल रही हैं उनकी वैल्यू, फोर्थ फोर्थ बच्चे अगर ये भी नहीं हो रहा तो एक सौ दस परसेंट ऑफ कॉस्ट, इससे भी नहीं होता तो एक्सपर्ट्स की राय। ठीक है बच्चे, ये आपके रूल्स थे ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन।